हे दोस्तों, स्वागत है आप सबका। मैं हूँ digital marketing expert, motivational speaker, founder of voxmediasolutions.com। आज के इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कि दोस्तों आप अपने बिजनेस के लिए एक free website कैसे बना सकते हैं। दोस्तों अगर आप एक एंटरप्रेन्योर है, बिजनेसमैन है, या फिर दोस्तों आप एक स्टूडेंट है और दोस्तों आप खुद का बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हैं, या फिर दोस्तों आप एक एंटरप्रेन्योर है, बिजनेसमैन है, आपके पास दोस्तों कोई लोकल बिजनेस है, कोई प्रोडक्ट है और आप उस प्रोडक्ट को दोस्तों ऑनलाइन लेके जाना चाहते हैं और उसके लिए दोस्तों एक free में बिजनेस website बनाना चाहते हैं, तो मेरे वीडियो को अंत तक जरूर देखना, क्योंकि दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको step by step complete guide करने वाला हूं कि दोस्तों आप अपने बिजनेस के लिए एक free website कैसे बना सकते हैं, जिसके अंदर दोस्तों मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कि दोस्तों आप अपने बिजनेस के अकॉर्डिंग एक free domain नेम कैसे ले सकते हैं, आप free में hosting कैसे ले सकते हैं, आप अपने बिजनेस के लिए दोस्तों एक टेम्पलेट कैसे चूज कर सकते हैं और साथ ही साथ दोस्तों अपने टेम्पलेट को कस्टमाइज करके अपने बिजनेस के अकॉर्डिंग आप एक free में website कैसे बना सकते हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपको step by step complete guide करने वाला हूं और साथ ही साथ दोस्तों आज आपको मैं एक free में website बना के भी सिखाने वाला हूं। तो दोस्तों अगर आप भी सीखना चाहते हैं कि अपने बिजनेस के लिए आप एक free website कैसे बना सकते हैं तो मेरे वीडियो को अंत तक जरूर देखना। और दोस्तों अगर आपको ऐसे वीडियोस लगातार देखने हैं, अगर आपको डिजिटल मार्केटिंग सीखनी है, मोटिवेशनल वीडियो देखना है या बिजनेस रिलेटेड वीडियोस लगातार देखना है, तो मेरा चैनल आप भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। नीचे जो आपको रेड बटन का सब्सक्राइब बटन दिख रहा है उस पर क्लिक कर लीजिएगा और साथ ही साथ दोस्तों आपको जो बेल आइकन का बटन दिख रहा है उस पर भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि आपको नई वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। और दोस्तों आप मेरे साथ मिलके ऐसे हमेशा डिजिटल मार्केटिंग सीखते रहें, मोटिवेशनल वीडियो देखते रहें और अपने बिजनेस को ग्रो करते रहें।
दोस्तों बिजनेस के लिए एक free website बनाने के लिए सबसे पहले आपको गूगल में विजिट करना है और गूगल में विजिट करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे टाइप करना मेक ए free website और उसके बाद दोस्तों आपको सर्च बटन पे क्लिक कर देना है। सर्च बटन पे दोस्तों आप जैसे क्लिक करेंगे यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं गूगल के अंदर आपके सामने काफ़ी सारी Official वेबसाइट्स के लिंक आ रहे हैं, जिनके ऊपर विजिट करके दोस्तों आप अपने बिजनेस के लिए एक free website आसानी से सेटअप कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों आज मैं आपको एक ऐसा प्लेटफॉर्म के बारे में बता रहा हूं जहां पे दोस्तों आप अपने बिजनेस के लिए एक free website तो बना ही सकते हैं। इस प्लेटफॉर्म का नाम है दोस्तों website डॉट कॉम। यहाँ पे आप पढ़ भी सकते हैं create your free website, free website builder website dot com. तो दोस्तों अगर आपका कोई बिजनेस है, प्रोडक्ट है और उसके लिए आप एक free website सेटअप करना चाहते हैं तो अब आपको दोस्तों क्या करना है, इस वाली Official website के लिंक पे आपको क्लिक कर देना है। लिंक पे दोस्तों आप जैसे क्लिक करेंगे अब आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आपसे आपके सामने website डॉट कॉम का जो Official लिंक है वो आपके सामने खुल गया है और किस प्रकार के वेबसाइट्स आप यहाँ पर बना सकते हैं वो भी आपको यहाँ पे देखिए जानकारी दी गई है। सबसे पहले देखिए आप यहाँ पे पोर्टफोलियो website बना सकते हैं, ऑनलाइन स्टोर आप ओपन कर सकते हैं, अगर आपका कोई बिजनेस है तो उसके लिए website बना सकते हैं। तो चलिए दोस्तों अब हम बाकी बातें छोड़ देते हैं और अब हम बना लेते हैं एक free website. Website बनाने के लिए दोस्तों आपको क्या करना पड़ेगा, क्रिएट माई free website वाले बटन पे आपको क्लिक कर देना। बटन पे दोस्तों आप जैसे क्लिक करेंगे अब आप यहाँ पे देख सकते हैं कि दोस्तों आपके सामने एक नया पेज खुल गया और ये है आपका sign up page. Sign up page के अंदर दोस्तों आपको website डॉट के ऊपर एक अकाउंट सेटअप करना पड़ेगा। देखिए दोस्तों, सबसे पहले आप यहाँ पे नीचे स्क्रॉल डाउन करिए और यहाँ पे आपको कुछ प्लान्स दिख रहे हैं। इन प्लान्स में से आपको एक प्लान सेलेक्ट करना है और उस प्लान के ऊपर ही आप स्टेप बाय स्टेप अपनी website को भी बना सकते हैं। वैसे दोस्तों, इस वाले वीडियो में मैं आज आपको एक free वाली website बनाना सिखा रहा हूं, तो इन प्लान्स को हम बिल्कुल भी नहीं देखेंगे क्योंकि यहाँ पे पैसा आपसे मांगा जा रहा है, तो हम इन प्लान्स के बारे में नहीं देखेंगे। हम सिर्फ और सिर्फ free, free वाला, free वाले प्लान को ही सेलेक्ट करेंगे। तो आपको क्या करना है, free वाले प्लान के ऊपर जो सेलेक्ट का बटन दिख रहा है इस वाले बटन पे आपको क्लिक कर देना है। बटन पे दोस्तों आप जैसे क्लिक करेंगे, अब आपसे यहाँ पे साइन अप डिटेल्स पूछा जा रहा है, तो आप अपनी details step by step fill करिए। मैंने अपनी डिटेल्स को कंप्लीट यहाँ पे फिल कर लिया है। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, साइन अप वाले बटन पे क्लिक कर देना है। बटन पे दोस्तों आप जैसे क्लिक करेंगे, अब आप यहाँ पे देख सकते हैं कि दोस्तों अब आपके सामने एक नया पेज खुल गया है और यहाँ पे आपसे बोला जा रहा है कि आप अपनी website का नेम दीजिए। तो आपकी website का जो भी आप नाम रखना चाहते हैं वो आप यहाँ पे एंटर कर सकते हैं। देखिए दोस्तों आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे चेंज वाले बटन पे आप क्लिक करिए और जो भी आप अपनी website का नाम देना चाहते हैं वो आप यहाँ पे देखिए दे सकते हैं। मैं अपनी website का नाम जो भी रखना चाहता हूं मैं यहाँ पे डाल दूं। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, चूज this name वाले बटन पे आपको क्लिक करना है। बटन पे दोस्तों आप जैसे क्लिक करेंगे, अब आपके सामने यहाँ पे देखिए नया पेज खुल गया है और यहाँ पे आपसे बोला जा रहा है ऑलमोस्ट देयर। थोड़ा आप नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो देखिए यहाँ पे कुछ प्रोसेस चल रहा है। ये प्रोसेस कंप्लीट होने के बाद आपको क्या करना है, नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप बटन पे क्लिक करेंगे दोबारा से रिक्वेस्ट डलना स्टार्ट हो गई है और रिक्वेस्ट डलने के बाद दोस्तों अब आपके सामने एक नया पेज खुल गया है और ये पेज के अंदर अब आपको क्या करना है, देखिए setup complete, check your email. जो आपने ईमेल एंटर करी थी यहाँ पे अकाउंट सेटअप करने के अंदर, वो वाला ईमेल आप ओपन करिए और वहां से दोस्तों अब आपको क्या करना है, आपके अकाउंट को वेरीफाई करना है। तो मैं अपने अकाउंट को दोस्तों मेरे ईमेल पे विजिट कर लेता हूं और वहां से वेरीफाई कर लेता हूं। तो अभी दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मैंने अपने अकाउंट को यहाँ पे एक्टिव कर लिया है। अकाउंट एक्टिव करने के बाद दोस्तों अब आपका जो website डॉट कॉम पे जो आपका अकाउंट था वो कंप्लीट रजिस्टर्ड हो गया है और आपको एक free domain नेम भी यहाँ पे मिल गया होगा। दोस्तों domain नेम मिलने के बाद दोस्तों अब आपको क्या करना पड़ेगा, अपनी website को कस्टमाइज करना पड़ेगा। आपको क्या करना पड़ेगा दोस्तों, बिल्ड माई साइट वाले बटन पे क्लिक कर देना है। बटन पे दोस्तों आप जैसे क्लिक करेंगे, अब आपके सामने दोबारा से यहाँ पे लॉगिन पेज खुल गया। लॉगिन पेज के अंदर दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पे आपका यूजर नेम एंटर करना है, पासवर्ड एंटर करना है और उसके बाद दोस्तों दोबारा से लॉगिन वाले बटन पे क्लिक करके आपको दोबारा से लॉगिन कर लेना अपना अकाउंट। लॉगिन बटन पे दोस्तों आप जैसे क्लिक करेंगे, अब आप यहाँ पे देख सकते हैं कि दोस्तों आपके सामने आपका जो डैशबोर्ड है वो कंप्लीट ओपन हो गया है और यहाँ पे दोस्तों आपने जितनी भी वेबसाइट्स website डॉट कॉम पे बना रखी है वो सारी की सारी website आपको यहाँ पे दिखेगी। आपने जो लास्ट टाइम अभी website बनाई थी हमने फेमस डायरी डॉट कॉम, वो website भी आपके सामने यहाँ पे खुल रही है। अब दोस्तों वैसे हमने अपनी website को website डॉट कॉम पे रजिस्टर कर लिया है और एक free वाला domain नेम भी चूज कर लिया है, लेकिन दोस्तों अभी तक हमारा website यहाँ पे कंप्लीट नहीं है बना है। अब हम कंप्लीट करेंगे अपनी website को। Website को कंप्लीट करने के लिए आपको क्या करना, करना पड़ेगा दोस्तों, आपकी website को कस्टमाइज करना पड़ेगा। तो website को आप कस्टमाइज दोस्तों कैसे कर सकते हैं, उसके लिए दोस्तों आपको क्या करना पड़ेगा, एडिट साइट वाले बटन पे क्लिक कर देना है। एडिट बटन पे दोस्तों आप जैसे क्लिक करेंगे, अब आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आपके सामने एक नया पेज खुल गया है और ये वाला जो पेज है आपके सामने वो है आपकी website टेम्पलेट्स का, जिसके अंदर दोस्तों आप अपनी website का टेम्पलेट चूज कर सकते हैं, यानी कि आप अपनी website के लिए एक थीम चूज कर सकते हैं। थीम दोस्तों आप कैसे चूज करेंगे, थीम चूज करने के लिए दोस्तों आपको आपका बिजनेस देखना पड़ेगा कि आपका जो बिजनेस है वो किस प्रकार का है, आपका जो प्रोडक्ट है वो किस प्रकार का है, उसी प्रकार का दोस्तों आपको यहाँ पे एक थीम भी चूज करना पड़ेगा। जिस भी प्रकार का आपका दोस्तों बिजनेस है उसके लिए अगर आपको थीम ढूंढना है तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, स्क्रॉल डाउन करके आप यहाँ पे काफी सारी थीम्स को यूज कर सकते हैं और भी आपको पेजेस यहाँ पे मिल रहे होंगे। साथ ही साथ दोस्तों अगर आप यहाँ पे डायरेक्ट सर्च करना चाहते हैं तो देखिए आप यहाँ पे डायरेक्ट सर्च भी कर सकते हैं। जैसे मेरा काम है डिजिटल मार्केटिंग का, तो मैं यहाँ पे देखिए डिजिटल मार्केटिंग सर्च कर लूंगा। डिजिटल मार्केटिंग मैंने एंटर किया और सर्च वाले बटन पर दोस्तों जैसे क्लिक करूंगा, मेरे सामने जो भी डिजिटल मार्केटिंग की थीम्स होंगी वो आ जाएंगी। यहाँ पे आप दोस्तों देख सकते हैं जो भी डिजिटल मार्केटिंग से रिलेटेड थीम्स हैं वो सारी की सारी आ रही है। इस प्रकार से दोस्तों आपको भी जो, जो भी थीम यूज करनी है वो थीम आप यहाँ से सर्च कर सकते हैं और उसको आसानी से यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों अभी आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मैंने अपने बिजनेस के अकॉर्डिंग यहाँ पे एक टेम्पलेट चूज कर लिया, मैंने थीम चूज कर ली है और ये है मेरी डिजिटल मार्केटिंग कंपनी के लिए एक अच्छा खासा थीम। अगर आप इसको नीचे स्क्रॉल डाउन करके देखेंगे तो देखिए ये आपका स्लाइडर है, गेट स्टार्टेड का बटन भी है। इसके साथ साथ दोस्तों मेरी सर्विसेज यहाँ पे देख सकते हैं, ओवर सर्विसेज के अंदर मुझे तीन सर्विस का कॉलम भी मिला है और यहाँ पे देखिए मुझे यहाँ पे एक फुटर मेन्यू भी अच्छा खासा मिला है, सोशल लिंक्स भी मैं यूज कर सकता हूँ, अपना एड्रेस भी यूज कर सकता हूँ, ब्रांड के बारे में भी थोड़ी बहुत इंफॉर्मेशन दे सकता हूँ। तो कस्टमाइज दोस्तों आप कैसे करेंगे और कैसे अपने बिजनेस के अकॉर्डिंग यहाँ पे कंप्लीट website बनाएंगे, यहाँ पे कुछ मेन्यूज दिए गए हैं आपको जिनका आप यूज कर सकते हैं। ये कुछ आपके सामने टूल्स हैं, जैसे कि आपको कोई एलिमेंट लगाना है तो ये वाला ऑप्शन यूज कर सकते हैं। अगर आप मान लीजिए कार्ड वगैरह यूज करना चाहते हैं तो ये वाला ऑप्शन यूज कर सकते हैं। अगर आपको डिजाइन के अंदर कुछ चेंजेस करना है तो ये वाला यूज करिए। आप फाइल्स के अंदर आप कुछ अपलोड करना चाहते हैं, फोटो वगैरह वीडियो वगैरह, तो आप ये वाला ऑप्शन चूज कर सकते हैं। साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको कोई ई कॉमर्स का स्टोर बनाना है तो आप ये वाला ऑप्शन चूज करिए। साथ ही साथ दोस्तों आप ये ब्लॉग, रेस्टोरेंट और मल्टी लैंग्वेज वगैरह में कुछ करना है, मेंबर्स वगैरह बनाने हैं, तो ये सारे के सारे टूल्स आप यूज कर सकते हैं अपनी website को बनाने के लिए। वैसे दोस्तों अब इस website को हम लोग डिजाइन कर लेते हैं इन टूल्स का इस्तेमाल करते हुए। तो सबसे पहले हम चेंज करेंगे दोस्तों अपना लोगो। यहाँ पे देखिए लोगो वाले ऑप्शन पे क्लिक करिए और चेंज इमेज वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना। चेंज इमेज वाले ऑप्शन पे दोस्तों आप जैसे ही क्लिक करेंगे माई इमेज वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे देखिए क्लिक टू अपलोड वाले बटन पे आपको क्लिक करके आपकी जो भी लोगो है यानी कि जो भी आपका इमेज है वो आपको अपलोड कर देना। मान लीजिए दोस्तों ये वाला मैं यूज कर लेता हूँ एक बार फोटो, तो मैंने ये अपलोड कर दिया है और यूज इमेज वाले बटन में क्लिक कर दूंगा। यूज इमेज वाले बटन पे दोस्तों जैसे क्लिक करूंगा आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जो मैंने लोगो अपलोड करा था वो यहाँ पे अपलोड हो गया। उसके बाद दोस्तों हेडर मेन्यू के अंदर आपको कुछ दोस्तों चेंजेस करना है तो आप यहाँ पे कर सकते हैं। देखिए आपको क्या करना पड़ेगा, हेडर मेन्यू के ऊपर आप दो बार क्लिक करिए और दो बार जैसे क्लिक करेंगे आपका हेडर मेन्यू आपके सामने पूरा का पूरा खुल के आ गया।
सबसे पहले देखिए आप हेडर मेन्यू के अंदर क्या-क्या ऑप्शन मिल रहा है आपको। होम मिल रहा है, सर्विस मिल रहा है, गैलरी मिल रही है और कॉन्टैक्ट्स मिल रहा है। अगर आप इसके अंदर कुछ चेंजेस करना चाहें, देखिए ये मान लीजिए गैलरी यहाँ पे आपको दिख रही होगी और ये आपको कॉन्टैक्ट्स यहाँ पे दिख रहा होगा। अगर आप इस, आप इसके अंदर कुछ चेंजेस करना चाहते हैं तो देखिए आप इसको इस प्रकार से चेंज कर सकते हैं। देखिए मैंने चेंज किया और यहाँ पे देखिए अभी चेंज हो चुका है, कॉन्टैक्ट और गैलरी इस प्रकार से अलग-अलग हो चुका है। अगर आपको और कुछ ऐड करना है हेडर के अंदर तो आप देखिए add link to site menu वाले बटन पे आप क्लिक करिए और जो भी आपको ऐड करना है वो आप अपने अकॉर्डिंग ऐड कर सकते हैं। जैसे मान लो स्टोर वाला कॉलम मुझे ऐड करना है तो यहाँ पे मैं स्टोर वाले बटन पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे देखिए सेव वाले मैं बटन पे क्लिक कर देता हूँ। सेव वाले बटन पे दोस्तों मैंने जैसे क्लिक किया, लिंक आ गया है। लिंक के अंदर मुझे क्या डालना है, स्टोर, स्टोर मुझे डालना है और स्टोर में जैसे डालूंगा देखिए दोस्तों यहाँ पे देखिए हेडर मेन्यू के अंदर स्टोर भी आ गया। तो इस प्रकार से हेडर मेन्यू के अंदर आप कुछ भी चेंजेस कर सकते हैं। मैंने चेंज करके आपको दिखा दिया है और जैसे मैं क्रॉस बटन पर क्लिक करूंगा हेडर मेन्यू आप पूरा का पूरा चेंज देख सकते हैं। हेडर मेन्यू चेंज करने के बाद दोस्तों अगर आप चाहें तो आप अगला काम कर सकते हैं, आप अपने स्लाइडर को भी चेंज कर सकते हैं और स्लाइडर के अंदर जो भी आप टेक्स्ट देख सकते हैं इनको भी आप चेंज कर सकते हैं। सबसे पहले हम दोस्तों यहाँ पे जो टेक्स्ट है उनको हम चेंज कर लेते हैं। तो देखिए मैंने दो बार क्लिक किया मेरे स्लाइडर पे और जो भी टेक्स्ट है यहाँ पे देखिए टाइटल को मैं चेंज कर लेता हूँ और यहाँ पे मैं लिख देता हूँ अपनी डिजिटल मार्केटिंग कंपनी के अकॉर्डिंग यहाँ पे लिख देता हूँ मैं बेस्ट डिजिटल मार्केटिंग कंपनी। इस प्रकार से मैंने लिखा, टाइटल मैंने चेंज कर दिया। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पे चाहे तो आप कैप्शन को भी चेंज कर सकते हैं। कैप्शन के अंदर भी मैं दोस्तों टाइटल को ही पेस्ट कर दूंगा और मैं यहाँ पे इसको पेस्ट कर दूंगा। और उसके बाद दोस्तों अगर आप बटन के अंदर कुछ चेंजेस करना चाहें तो आप यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। बटन के अंदर दोस्तों मैं वैसे कुछ भी चेंज नहीं करूंगा। मुझे क्या करना है, सिंपली सेव वाले बटन पे क्लिक कर देना। सेव वाले बटन पे दोस्तों आप आपने जैसे क्लिक किया, अब आप यहाँ पे देख सकते हैं स्लाइडर के अंदर भी आपने चेंजेस कर लिए हैं। यहाँ पे जो पहले टेक्स्ट आ रहा था वो नहीं आ रहा है, बेस्ट डिजिटल मार्केटिंग कंपनी वाला टेक्स्ट यहाँ पे चेंज हो गया है और यहाँ पे भी बेस्ट डिजिटल मार्केटिंग कंपनी हो गई। अगर आपको और कुछ चेंज करना है तो आप यहाँ पे कर सकते हैं। उसके साथ साथ ही दोस्तों अगर आप इस स्लाइडर वाली इमेज को चेंज करना चाहते हैं तो आप इसको कैसे चेंज कर सकते हैं वो भी मैं आपको बता देता हूँ। देखिए दो बार आपको इस पर टैप करना है और यहाँ पे देखिए रिप्लेस इमेज वाले बटन पे आपको क्लिक करना है। रिप्लेस इमेज वाले बटन पर दोस्तों आप जैसे क्लिक करेंगे देखिए आपके सामने काफ़ी सारी इमेजेस खुल रही है जिनके अंदर से आप कोई भी इमेज यूज़ करिए और आप उसको चेंज कर सकते हैं। स्टॉक इमेज वाले बटन पे आपको क्लिक करना है और मान लीजिए इनमें से मैं आपको कोई एक इमेज चेंज करके दिखा देता हूँ। मान लीजिए हम लोग ये वाला इमेज यहाँ पे यूज़ कर लेता हूँ, तो मैं इस इमेज वाले टिक पे करता हूँ और यहाँ पे यूज़ इमेज वाले बटन पे क्लिक करता हूँ और सेव वाले बटन पे दोस्तों मैंने जैसे क्लिक किया, देखिए मेरा जो स्लाइडर का इमेज है वो भी चेंज हो चुका है। इस प्रकार से दोस्तों आप स्लाइडर के इमेजेस भी चेंज कर सकते हैं अपने बिजनेस के अकॉर्डिंग। उसके बाद दोस्तों आपने मेन्यू चेंज कर लिया, आपने स्लाइडर चेंज कर लिया, स्लाइडर का टेक्स्ट चेंज कर लिया। अब आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और बाकी चेंजेस आप कर सकते हैं। मान लीजिए अगर आप इस टेक्स्ट के अंदर कुछ चेंजेस करना चाहते हैं तो आप इस टेक्स्ट के अंदर भी चेंजेस कर सकते हैं। जैसे वेलकम लिखा हुआ है तो यहाँ पे आप यूज कर सकते हैं वॉक्स वॉक्स मीडिया सॉल्यूशंस, इस प्रकार से वॉक्स मीडिया सॉल्यूशंस मैंने यूज़ करा। इस वाले के टेक्स्ट के अंदर भी आपको कुछ चेंज करना है तो देखिए आप इस वाले टेक्स्ट के अंदर भी चेंज कर सकते हैं। इस प्रकार से आप इस टेक्स्ट को भी चेंज कर सकते हैं voxmediasolutions.com। ये वाला ग्राफिक आपको ये वाला टेक्स्ट दोस्तों आपको काफ़ी बड़ा लग रहा है, तो इस वाले टेक्स्ट के अंदर भी वैसे दोस्तों आपको कुछ चेंज करना है। ये वाले जो टेक्स्ट है दोस्तों आपको वो लिखवाने पड़ेंगे कंटेंट राइटर से। तो मान लीजिए अगर आपको कुछ चेंज करना है यहाँ पे देखिए, तो आप आसानी से इसको चेंज कर सकते हैं। अगर आपको फॉन्ट के अंदर आपको देखिए कुछ बड़ा छोटा करना है तो देखिए आप इसको बड़ा छोटा भी कर सकते हैं। इसको सेलेक्ट करिए और देखिए आप इस प्रकार से इसको बढ़ा भी सकते हैं। अगर आपको बोल्ड करना है तो आप देखिए दोस्तों यहाँ से बोल्ड भी कर सकते हैं। अगर आप इसको देखिए डिजाइन करना चाहते हैं तो आप आसानी से डिजाइन भी कर सकते हैं। आपको काफ़ी सारे ऑप्शंस मिल रहे हैं। अगर आप देखिए लिंक यूज़ करना चाहते हैं इस टेक्स्ट के अंदर तो आपको लिंक यूज़ करने की परमिशन भी मिल रही है। साथ ही साथ दोस्तों आप इसको ग्राफिक रखना चाहते हैं या टाइटल वन देना चाहते हैं, कौन से ऑप्शंस के अंदर आप इसको यूज़ करना चाहते हैं वो सारे के सारे ऑप्शंस आपको यहाँ पे मिल रहे हैं। आप इनका आसानी से यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आप इसको और कस्टमाइज कर सकते हैं। नीचे आप चलिए और देखिए यहाँ पे आपको एक बटन दिख रहा होगा। अगर आप इस बटन के अंदर कुछ चेंज करना चाहते हैं, कुछ यूज़ करना चाहते हैं तो आप वो भी कर सकते हैं। देखिए लिंक लगाना है तो आप लिंक भी लगा सकते हैं। मैं यहाँ पे लिंक ऐड करके आपको दिखा देता हूँ। देखिए मैंने जैसे लिंक वाले बटन पे क्लिक किया, मैं यहाँ पे यूज़ कर लूँगा फ़ोन नंबर वाला जो है मेरा पेज है वो मैं यूज़ कर लूँगा या फ़ोन नंबर मैं अपने एंटर कर दूंगा। मेरे जो भी फ़ोन नंबर है मैं यहाँ पे देखिए एंटर कर देता हूँ। इस प्रकार से मैं अपने फ़ोन नंबर को एंटर कर देता हूँ और सेव वाले बटन पे दोस्तों जैसे क्लिक करूँगा, कॉन्टैक्ट अस वाले बटन पे दोस्तों कोई जैसे क्लिक करेगा मेरा फ़ोन नंबर वहाँ पे शो होने लग जाएगा। तो इस प्रकार से दोस्तों आप अपने बटन्स को भी चेंज कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों नीचे स्क्रॉल डाउन करिए और बाकी चीज़ें भी आप चेंज कर सकते हैं। जैसे मान लो और सर्विस वाला आपको कॉलम दिख रहा है, ओवर सर्विस के अंदर आपको कुछ चेंजेस करने हैं तो आप कर सकते हैं। जैसे कि माई माई बेस्ट सर्विसेज, इस प्रकार से आप दोस्तों कुछ भी चेंजेस कर सकते हैं। आप इसको बोल्ड करना चाहते हैं तो आप बोल्ड कर सकते हैं। आप इसकी फ़ॉन्ट साइज को चेंज करना चाहते हैं फ़ॉन्ट साइज चेंज कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पे कंटेंट के अंदर भी चेंज कर सकते हैं। मैंने आपको ऊपर बता दिया कि कंटेंट आप कैसे चेंज करेंगे। आप इस प्रकार से यहाँ पे कुछ भी लिख सकते हैं, best digital marketing company in India, इस प्रकार से आप यहाँ पे देखिए लिख सकते हैं जो भी आपको कंटेंट लिखना है अपने अकॉर्डिंग। उसके बाद दोस्तों अगर आप यहाँ चाहे तो अपनी सर्विसेज के अंदर भी चेंज कर सकते हैं। ग्राफिक डिज़ाइन का आपको सर्विस यहाँ पे पहला दिया गया है। अगर आप इस ग्राफिक डिज़ाइन की सर्विस को चेंज करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे देखिए चेंज कर सकते हैं। मैं अपना यहाँ पे चेंज कर लूँगा। यहाँ पे मैंने एडिट बटन पे क्लिक किया और एडिट टाइटल पे मुझे क्लिक करना है। एडिट टाइटल पे दोस्तों जैसे क्लिक करेंगे देखिए खुल गया आपके सामने। तो मैं यहाँ पे डाल दूंगा digital मार्केटिंग की मैं सर्विस ऑफर करता हूं तो डिजिटल मार्केटिंग यहाँ पे मैं यूज़ कर लूँगा। उसके बाद दोस्तों अगर आप इस इमेज को चेंज करना चाहते हो, देखिए रिप्लेस इमेज वाले पर बटन पे क्लिक करिए और जो भी आपको इमेज यूज़ करनी है वो आप देखिए यहाँ पे काफ़ी सारे आइकन्स आपको दिख रहे हैं। इन आइकन्स में से एक आइकन आप आसानी से चूज़ कर सकते हैं। मैं यहाँ पे देखिए ये वाला आइकन चूज़ कर लेता हूँ और यूज़ इमेज वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देता हूँ। तो ये वाला आइकन मैंने चूज़ कर लिया। उसके बाद दोस्तों कैप्शन के अंदर चूज़ करना है, कैप्शन के अंदर चेंजेस करना है तो कैप्शन भी आप चेंज कर सकते हैं। Best digital marketing services इस प्रकार से आप चेंज कर सकते हैं। बटन के अंदर दोस्तों आपको कुछ चेंज करना है तो आप बटन के अंदर भी चेंज कर सकते हैं। कॉल अस वाला बटन आप यूज़ कर सकते हैं। इस प्रकार से दोस्तों आप सर्विसेज के अंदर भी कंप्लीट चेंजेस कर सकते हैं। सेव वाला बटन पर दोस्तों आप जैसे क्लिक करेंगे, देखिए आपका जो सर्विस है आपने चेंज करा है वो कंप्लीट चेंजेस आपके सामने आ गया है। इस प्रकार से दोस्तों आप बाकी सर्विसेज को भी चेंज कर सकते हैं। ये वाला भी आप चेंज कर लीजिए, ये वाला भी चेंज कर लीजिए। और उसके बाद आपको करना क्या है, आगे आपको थोड़ा बहुत चलना है और बाकी चेंजेस आप कर सकते हैं। ये आपको एक काफ़ी अच्छा ग्राफिक मिल रहा है और इस ग्राफिक के अंदर दोस्तों आप अपने बिजनेस की बाकी डिटेल्स को भी दे सकते हैं। तो अगर आप इस ग्राफिक के अंदर कुछ चेंजेस करना चाहें तो वो भी आप कर सकते हैं। कैसे, देखिए दो बार आपको इस पर क्लिक करना है और आप अपना न्यू ग्राफिक आप यहाँ पे आसानी से लगा सकते हैं। रिप्लेस इमेज पे क्लिक करिए और जो भी आपको इमेज अपने बिजनेस के अकॉर्डिंग लगानी है वो इमेज आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। मान लीजिए फॉर एग्जाम्पल मैं ये वाला ग्राफिक यहाँ पे यूज़ कर लेता हूँ। यूज़ दिस इमेज पे क्लिक किया और यूज़ इमेज पे क्लिक करते ही ये चेंज कर सकते हैं। सेव वाले बटन पे क्लिक करिए और आपका जो चेंजेस आपने किया था वो ऑटोमेटिकली चेंज हो गया। और ये वाला जो इमेज आप देख रहे हैं ये अब आपकी आपकी website के अंदर ऐड हो चुकी है। ग्राफिक्स को चेंज करने के बाद दोस्तों अब आप थोड़ा नीचे स्क्रॉल डाउन करिए और अब आपके सामने देखिए यहाँ पे आपका फुटर मेन्यू खुल गया। देखिए सबसे पहले तो योर ब्रांड के अंदर आपको चेंज करना है। मैं यहाँ पे डाल देता हूँ अपनी कंपनी का नाम वॉक्स मीडिया सॉल्यूशंस। यहाँ पे देखिए मैंने यूज कर लिया कंपनी का नेम वॉक्स मीडिया सॉल्यूशन। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे अपनी ब्रांड, अपनी कंपनी के बारे में थोड़ी बहुत इन्फॉर्मेशन देनी है, जैसे वी प्रोवाइड. इस प्रकार से दोस्तों आपको आपके थोड़े ब्रांड के बारे में लिखना है। उसके बाद दोस्तों आपको फाइंडर्स के अंदर भी चेंजेस करना है, जैसे आप यहाँ पे सबसे पहले अपना एड्रेस यूज कर सकते हैं, जैसे जो भी आपका एड्रेस है वो आप यहाँ पे यूज कर लीजिए। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको टेलीफोन यूज करना है तो आप यहाँ पे देखिए आप अपना फोन नंबर भी आसानी से चेंज कर सकते हैं। ईमेल एड्रेस दोस्तों आपको जो भी यूज करना है वो आप ईमेल एड्रेस भी यूज कर लीजिए। देखिए info at the rate Vox Media, इस प्रकार से आप अपना ईमेल एड्रेस भी चेंज कर सकते हैं। उसके साथ साथ दोस्तों आपके बिजनेस आवर्स भी आप चेंज कर सकते हैं, कौन-कौन से घंटे आपका बिजनेस ओपन होता है वो भी आप यहाँ पे आसानी से चेंज कर सकते हैं। तो आपको मैंने दोस्तों दिखा दिया वैसे कि आप अपनी पूरी थीम को कैसे पूरा का पूरा कस्टमाइज कर सकते हैं।
आपको जो भी चीज़ें ऐड करनी है वो आप आसानी से कैसे कर सकते हैं। डिज़ाइन के अंदर दोस्तों आपको और भी कुछ चेंजेस करना है तो आप डिज़ाइन के अंदर भी आसानी से चेंज कर सकते हैं। जैसे एलिमेंट्स के अंदर आपको कुछ लगाना है तो एलिमेंट्स के अंदर दोस्तों आप यहाँ पे क्लिक करिए और जो भी चीज़ आपको लगानी है वो आप अपने अकॉर्डिंग website के अंदर लगा सकते हैं। जैसे मान लीजिए मैप, अगर आपको कोई फॉर्म लगाना है, मैप लगाना है, तो वो भी आप यहाँ पे देखिए लगा सकते हैं। इस प्रकार से फॉर्म आप सेलेक्ट करिए। जैसे मान लीजिए मैं ये वाला फॉर्म सेलेक्ट कर लेता हूँ और सबमिट वाले बटन पे क्लिक करूँगा तो मेरा फॉर्म यहाँ पे देखिए आ गया। इसको मैं ड्रैग कर लेता हूँ, इसको मैं देखिए यहाँ से उठा के और एक साइड में मैं लगा देता हूँ। इस पर ये मैंने फॉर्म दोस्तों यहाँ पे लास्ट के अंदर यूज़ कर लिया। यहाँ पे मैं डिसमिस बटन पे क्लिक करूँगा तो मेरा फॉर्म देखिए यहाँ पे ऑटोमेटिकली लग गया दोस्तों। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे और भी बाकी सारे कुछ ऑप्शंस मिल रहे हैं जिनका इस्तेमाल भी आप कर सकते हैं। जैसे मैंने देखिए ये वाला क्लिक किया और आपका जो पूरा का पूरा स्लाइडर था दोस्तों वो चेंज हो गया। इस प्रकार से दोस्तों आप अपने स्लाइडर्स को भी चेंज कर सकते हैं इस वाले बटन पे क्लिक करके। बाकी दोस्तों आप सर्विसेज को चेंज करना चाहते हैं तो सर्विस भी चेंज कर सकते हैं। आपको पोर्टफोलियो बनाना है तो पोर्टफोलियो भी बना सकते हैं। प्रोफाइल बनानी है अपनी खुद की तो प्रोफाइल भी बना सकते हैं। टीम आपको बनानी है, कॉन्टैक्ट अस वाला पेज बनाना है तो वो भी आप यहाँ पे बना सकते हैं। तो इस प्रकार से दोस्तों आप इन काफी सारे टूल्स का इस्तेमाल करके अपनी website को और भी अच्छा खासा कस्टमाइज लुक दे सकते हैं। वैसे दोस्तों आज का वीडियो है वो काफी लंबा हो गया है, लेकिन दोस्तों इस वीडियो के अंदर मैंने आपको कंप्लीट एक website को कस्टमाइज आप कैसे कर सकते हैं और कैसे अपने Business के अकॉर्डिंग एक पूरी free website आप बना सकते हैं, आज के वीडियो में मैंने आपको इसके अंदर कंप्लीट गाइड कर दिया। आप दोस्तों आपको फाइनल वर्क क्या करना है, इस website को आपको पब्लिश करना है तो वो आप कैसे कर सकते हैं। देखिए दोस्तों पब्लिश वाले बटन पे आपको क्लिक करना है और दोबारा से आपको दोस्तों पब्लिश वाले बटन पे क्लिक करके पब्लिश पेजेस वाले बटन पे क्लिक कर देना है। आपका डोमेन नेम जो आपने चूज करा था वो उसके ऊपर आपको सेलेक्ट करना है और देखिए कंटिन्यू वाले बटन पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप कंटिन्यू वाले बटन पे दोस्तों क्लिक करेंगे आपकी जो website आपने बनाई है वो कंप्लीटली पब्लिश हो गई है। यहाँ पे देखिए कॉन्ग्रेचुलेशन, और ये है आपका साइट। आप इस साइट को व्यू भी कर सकते हैं। व्यू साइट वाले बटन पे दोस्तों आप जैसे ही क्लिक करेंगे ये आपका देखिए ऊपर डोमेन नेम खुल रहा है। डोमेन नेम आपको कॉपी कर सकते हैं और किसी को भी आप शेयर करना चाहे तो आप अपनी website को शेयर भी कर सकते हैं। देखिए नीचे स्क्रॉल, स्क्रॉल करिए और देखिए सारे के सारे आपको चेंजेस दिखाई दे रहे हैं। इस प्रकार से दोस्तों आप अपने Business के लिए एक कंप्लीट free website आसानी से बना सकते हैं।
तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आज का मेरा वीडियो आपका अच्छा लगा होगा और दोस्तों आपने स्टेप बाय स्टेप ये भी सीख लिया होगा कि दोस्तों आप अपने Business के अकॉर्डिंग एक free website कैसे बना सकते हैं। दोस्तों अगर आपको वीडियो से रिलेटेड कोई सवाल जवाब है तो आप मुझे नीचे कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स कर सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो दोस्तों आपको किस टॉपिक पे चाहिए आप दोस्तों वो भी मुझे नीचे कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स कर सकते हैं। एक और बात मैं आपको बताना चाहूंगा, अगर दोस्तों आपको लगता है कि मेरे जो वीडियोज है वो नॉलेजेबल है, आपको मेरे वीडियो से कुछ सीखने का मौका मिलता है, तो जो मेरे वीडियोस है चैनल पे जितने भी वीडियोस आप देखते हैं उन वीडियोस को आप अपने फैमिली और फ्रेंड्स तक भी जरूर शेयर कर दीजिएगा ताकि उनको भी दोस्तों कुछ नॉलेजेबल वीडियोस मिलते रहें और वो भी अपने बिजनेस को एक्सपेंड करते रहें, बिजनेस को ग्रो करते रहें। साथ ही साथ दोस्तों अगर आप मेरे साथ मिलकर काम करना चाहते हैं, अगर आप मेरी एजेंसी के साथ मिलकर वर्क करना चाहते हैं, आप Digital Marketing Services चाहते हैं या डिजिटल मार्केटिंग का कोर्स करना चाहते हैं तो आप मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों आपको कॉन्टैक्ट डिटेल दिख रही होगी, इस नंबर पे आप मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं और मेरे साथ मिलकर दोस्तों आप Digital Marketing Services ले सकते हैं, अपने बिजनेस को एक्सपेंड कर सकते हैं। आज की वीडियो में बस दोस्तों इतने। दोस्तों वीडियोस को लगातार देखने के लिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद।